Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। मेरी सोल फैमिली को एक बार फिर से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी खुश रहें, सुखी रहें, सुरक्षित रहें। प्रियो, बहुत सी डीएफ जो ये पूछती है कि हम कैसे जानें कि हमारे डीएम कितने अवेकन हैं, एक अनअवेकन डीएम कैसे होते हैं, या कहें कि एक डिस्टॉर्टेड divine masculine कैसे होते हैं। अगर वो ऑन ऑफ सिचुएशन में आपके पास आते हैं तो आप उन्हें कैसे पहचानें। तो आज मैं वही बातें आपको बता रही हूँ। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इसे पूरा देखिए। आप ये जानते हैं कि इस जर्नी में जो divine masculine होते हैं उनके दो चेहरे होते हैं, थ्री डी में अलग और फाइव डी में अलग। फाइव डी में वो हमेशा जागृत होते हैं, अवेकन होते हैं, लेकिन थ्री डी में वो अवेकन नहीं होते और इसी वजह से वो अपने डीएफ को ट्रिगर करते हैं, हर्ट करते हैं। क्योंकि इसका एक कारण ये भी है कि डीएफ को awakening में आना है। जब तक आपको ट्रिगर ना किया जाए, हर्ट ना किया जाए, तब तक आपकी awakening नहीं हो सकती। यही इस twin flame journey का राज है। तो डीएम का बिहेवियर थ्री डी में जैसा भी हो, लेकिन उसकी वजह से डीएफ की awakening होती है। तो यहाँ पर मैं वो सारे साइन एंड सिम्टम्स बता रही हूँ जिसके द्वारा आप ये जानेंगे कि एक अनअवेकन्ड डीएम यानी कि एक डिस्टॉर्टेड divine masculine कैसे होते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, रन करते हैं। इस twin flame journey में जब भी डीएम और डीएफ आमने सामने आते हैं तो एक दूसरे को आईना दिखाते हैं और इसकी वजह से वो तमाम वुंड्स, डार्कनेस सरफेस पे आने लगते हैं। जिस प्रकार डीएम डीएफ को आईना दिखाते हैं, उसी प्रकार डीएफ भी डीएम को आईना दिखाती है और यहाँ पर डीएम रन करते हैं, डीएफ उन्हें चेस करती है और डीएम का रन करना ये नहीं बताता कि वो डीएफ से भाग रहे हैं। हालांकि डीएफ को हमेशा ये लगता है कि डीएम उनसे रन कर रहे हैं, लेकिन डीएम खुद से भाग रहे होते हैं क्योंकि उनके तमाम इश्यूज बाहर आ जाते हैं। और यहाँ पर एक अनअवेकन्ड डीएम हमेशा रन करते हुए दिखाई देते हैं। सेकंड पॉइंट है इश्यूज सरफेस पे आना।
जब रनर चेजर का गेम चलता है और डीएम रन कर रहे होते हैं तो उनके तमाम इश्यूज बाहर आ जाते हैं, एंगर, ईगो, ट्रस्ट इशू, और इसके द्वारा वो हमेशा डीएफ से भागते हैं, लेकिन वास्तव में वो खुद की कमियों को देख नहीं पाते और उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाते, क्योंकि वो कभी भी अपनी गलतियों को स्वीकार नहीं करते। उनमें एक प्रकार से ईगो होता है कि मैं ही सर्वोपरि हूँ, मेरा कहना ही प्राथमिकता मानी जाए और मुझे तो डीएफ के जैसी कितनी भी मिल सकती है। ये एक ईगो होता है। एंगर बहुत ज़्यादा होता है, कभी-कभी बात बात पर वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं। इनको ट्रस्ट इशू भी होता है, खासकर जिस कनेक्शन में वो है उनमें कभी वो ट्रस्ट नहीं कर पाते, डीएफ के साथ अपने कनेक्शन को कभी स्वीकार नहीं कर पाते। अगर डीएफ अपने इस कनेक्शन के बारे में या डिवाइन के बारे में या स्पिरिचुअलिटी के बारे में बता रही है तो भी उसे वो एक्सेप्ट नहीं करते, उस पर ट्रस्ट नहीं करते। थर्ड पॉइंट है, बहुत ज़्यादा लॉजिकल होते हैं। एक अनअवेकन्ड डीएम बहुत ज़्यादा लॉजिकल होते हैं, मनी माइंडेड होते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, संदेही होते हैं, ट्रस्ट इशू होता है, स्पिरिचुअल बातों पर इंटरेस्ट नहीं दिखाते और न ही उस पर बात करना पसंद करते हैं। थ्री डी की चीज़ें उनको बहुत पसंद आती है, money, job, service, friend circle, उनका कोई गोल, थर्ड पार्टी, इन सभी पर वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं और इन्हीं के पीछे वो भागते हैं। ये उनकी पहली प्राथमिकता होती है। इसी वजह से जब उनकी अवेकनिंग होती है तो वो सारे साइन एंड सिम्टम्स डिवाइन उनको दिखा रहे होते हैं इस जर्नी के विषय में, लेकिन उसके बाद भी वो समझ नहीं पाते क्योंकि इनको ट्रस्ट इशू होता है। किसी भी बात पर जल्द विश्वास नहीं कर पाते, हर बात में एक संदेह करते हैं। फोर्थ पॉइंट है, कार्मिक को चूज करते हैं। डीएफ का हमेशा एक प्रश्न होता है कि डीएम हमारे प्यार को क्यों नहीं समझते, हमें एक्सेप्ट क्यों नहीं करते, वो हमेशा थर्ड पार्टी में क्यों चले जाते हैं। उसका कारण ही ये है कि वो अवेकन नहीं है। एक ऐसा डीएम जो अवेकन नहीं है वो हमेशा कार्मिक कनेक्शन को ही चूज करेगा। सच्चाई से वो हमेशा दूर रहता है, सच्चाई उसे दिखाई ही नहीं देती और न ही वो उसे एक्सेप्ट करता है। डीएफ सच्चाई को लेकर आती है, अनकंडीशनल लव को लेकर आती है, लेकिन वो उसे कभी भी स्वीकार नहीं करते।
उससे रन करते हैं और कार्मिक कनेक्शन को ही चूज करते हैं। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे एक इंसान की आंखों पर काली पट्टी चढ़ी हो जिसकी वजह से उसको कुछ भी दिखाई ना देता हो। थ्री डी में यही मानसिकता होती है डीएम की कि डीएफ उनके सामने होती है, सच्चाई उनके सामने होती है, लेकिन वो झूठ को चुनते हैं, यानी कि कार्मिक कनेक्शन को ही चुनते हैं। उसी प्रकार फिफ्थ पॉइंट है, अनकंडीशनल लव से डरते हैं। डीएफ का उनकी लाइफ में आना अनकंडीशनल लव का आना है। पहली बार वो डिवाइन लव को देखते हैं, उसे महसूस करते हैं, लेकिन वो उससे डर जाते हैं क्योंकि वो कभी भी उस पर विश्वास नहीं कर पाते, क्योंकि उनको ट्रस्ट इशू होता है, एक संदेही स्वभाव होता है। उन्हें यही लगता है कि एक इंसान किसी से इतना प्यार कैसे कर सकता है, और ये फियर उनको रन करवाता है। इसी वजह से वो डीएफ के अनकंडीशनल लव को एक्सेप्ट नहीं करते और हमेशा रन करते रहते हैं। सिक्स पॉइंट है ओल्ड बिलीफ सिस्टम। डीएम की कंडीशनिंग ही इस प्रकार हुई होती है कि उनके अंदर बहुत से ऐसे बिलीफ सिस्टम होते हैं जो ओल्ड पैटर्न के होते हैं। जाति धर्म का अंतर, मैं इस कास्ट का हूँ, तुम उस कास्ट की हो, मेरे घर के लोग तुम्हें कैसे स्वीकार करेंगे। एज डिफरेंस, अगर वो एज में अपने डीएफ से छोटे हैं तो फैमिली क्या कहेगी, सोसाइटी क्या कहेगी। अगर डीएफ डाइवोर्सी है, उनके फैमिली है, बच्चे हैं, तो कैसे मैं तुम्हें एक्सेप्ट करूंगा। तो इस प्रकार की तमाम बातें वो अपने दिमाग में बनाकर रखते हैं और ये एक प्रकार से कंडीशनिंग है जो उनकी हुई होती है और इसी वजह से वो इस ओल्ड बिलीफ सिस्टम में जकड़े होते हैं। एक प्रकार से ऐसा बंधन जिसकी वजह से वो कभी भी डीएफ को स्वीकार करना नहीं चाहते और इसी वजह से वो रन करते हैं। सेवन्थ पॉइंट है फियर में होना। एक अनअवेकन डीएम में फियर देखा जाता है क्योंकि उनकी प्रोग्रामिंग ही इस प्रकार हुई होती है कि वो हमेशा एक फियर में रहते हैं। अगर वो सिंगल हैं तो अपने डीएफ के साथ अपने इस कनेक्शन को हमेशा छिपा कर रखते हैं, जग जाहिर नहीं होने देना चाहते। भले ही उन्हें अपने डीएफ से बहुत प्यार है, उनके बिना वो रह नहीं सकते, लेकिन अपनी फैमिली से, अपने लोगों से इस बात को छिपा कर रखेंगे। दूसरी ओर अगर वो अपनी मैरिड लाइफ में है और अपने डीएफ के साथ कहीं छिप कर उन्होंने शादी कर ली, तो इस बात को भी वो छिपा कर रखते हैं समाज से, लोगों से, और इसकी वजह से डीएफ को कोई वैल्यू नहीं मिल पाती।
क्योंकि उनके दिमाग में हमेशा ये बातें होती है कि लोग क्या कहेंगे, मेरी फैमिली क्या कहेगी, मेरे परिवार को अगर पता चल गया, मेरे समाज को पता चल गया तो क्या होगा। यही फियर, क्योंकि उन्हें डीएफ की एनर्जी चाहिए, उनका साथ चाहिए, उनके साथ रहना भी चाहते हैं, लेकिन उस रिश्ते को वो एक्सेप्ट नहीं करते दिल से, उसे हमेशा छिपा कर रखना चाहते हैं। इसी वजह से डीएफ हर्ट होती है। एट्थ पॉइंट है, कंट्रोल नहीं होते। एक अनअवेकन्ड डीएम जिनकी ये विशेषता होती है कि वो कभी भी किसी के द्वारा कंट्रोल नहीं होते, उनको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, क्योंकि वो अपनी मर्जी के मालिक होते हैं। एक किंग कहे जाते हैं, उनकी अपने घर में चलती है, जो वो बोलते हैं उसको माना जाता है। इसी वजह से वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी कोई इंटरफेयर नहीं चाहते। इसीलिए जब रनर चेजर के गेम में जब वो थर्ड पार्टी में भाग रहे होते हैं और डीएफ इस विषय पर सवाल करती है कि आप थर्ड पार्टी में क्यों गए, उस गर्लफ्रेंड के साथ क्यों गए, तो वो कभी भी इसे नहीं सुनते और ये बात उनको कभी पसंद नहीं आती कि डीएफ उन्हें कंट्रोल करे, क्योंकि वो अपनी मर्जी के मालिक होते हैं, वो जो करे उनके लिए सही होता है। इसीलिए बहुत सी बातों में डीएम और डीएफ के बीच वाद विवाद होते हैं, झगड़े होते हैं। उसी प्रकार नाइन्थ पॉइंट है, डिमांड करते हैं। एक अनअवेकन्ड डीएम हमेशा डिमांड करते हुए ही नजर आएंगे, फिजिकली, फाइनेंशियली, किसी भी प्रकार से वो आपसे मांग ही करेंगे। अगर उनको फाइनेंशियली नीड है तो वो आपसे पैसे मांगेंगे और बहुत सी डीएफ हेल्प करती है। हालांकि ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी एनर्जी ड्रेन होती है। मनी भी एक एनर्जी है। इनको अनकंडीशनल लव समझ नहीं आता, इसीलिए ये इंटीमेसी या सेक्स को ही प्यार समझते हैं। इसीलिए ये हमेशा फिजिकल नीड में देखे जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा इसी चीज़ की डिमांड करते हैं। टेंथ पॉइंट है रिसीविंग मोड में होना। एक अनअवेकन डीएम हमेशा रिसीविंग मोड में होते हैं, लेते हैं लेते हैं पर देते कुछ नहीं। पर इसके विपरीत डीएफ जो गिविंग नेचर की होती है वो हमेशा देती है, लव, केयर, इमोशंस, हर प्रकार से वो अपने डीएम को सपोर्ट करती है, हेल्प करती है, फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, फाइनेंशियली। जब भी उनको हेल्प की ज़रूरत होती है वो उनको हेल्प करती है।
आप जानते हैं कि एक मैट्रिक्स डीएम कभी भी अपने डीएफ को कोई गिफ्ट नहीं देते, चाहे वो कितने भी अमीर हो, कितनी भी लग्जरी लाइफ हो, लेकिन वो अपनी डीएफ को एक पैसे का भी गिफ्ट नहीं देते, उल्टा उनसे गिफ्ट लेते हैं। इसी वजह से मैट्रिक्स ट्विन की वजह से बहुत ज़्यादा डीएफ पेन में आ जाती है, क्योंकि यही डीएम बहुत ज़्यादा भागते हैं। इलेवेंथ पॉइंट है, एक्सप्रेसिव नहीं होते। अनअवेकन डीएम अपने दिल की बातों को हमेशा अपने दिल में ही दबाकर रखते हैं, चाहे वो अपने डीएफ से कितना भी प्यार करे, उनको कितना भी चाहे, लेकिन इस बात को कभी वो कहेंगे नहीं। ये छोटी छोटी सी बातों पर इरिटेट हो जाते हैं, अपनी गलतियों को मानते नहीं। डीएम और डीएफ में जब भी कोई विवाद या झगड़ा होता है तो वो उन्हें ब्लॉक कर देते हैं, साइलेंट ट्रीटमेंट देते हैं और अपनी बातों से, व्यवहारों से उन्हें हर्ट करते हैं। इसी वजह से डीएफ बहुत ज़्यादा पेन में आ जाती है। ट्वेल्थ पॉइंट है, थ्री में सपोर्ट नहीं करते। डीएम के विषय में एक विशेष बात कही जाती है कि वो फाइव डी में हमेशा अवेकन होते हैं, इसीलिए वो अपने डीएफ को सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं। विशेषकर जब DF dark night of the soul में होती है तो फाइव डी के उनके डीएम ही उनको मोटिवेट करते हैं, उन्हें उनकी जर्नी में आगे बढ़ाते हैं। लेकिन अगर आप थ्री डी में अपने डीएम का साथ चाहेंगे, उनका सपोर्ट चाहेंगे, तो ये आपको नहीं मिलेगा। फाइनेंशियली, मेंटली, इमोशनली किसी भी रीति से वो आपको सपोर्ट नहीं करते, उल्टा आपको ट्रिगर करते हैं अपनी बातों से, अपने व्यवहार से, जिसकी वजह से डीएफ बहुत ज़्यादा पेन में होती है, क्योंकि डीएफ हमेशा थ्री डी में उनका सपोर्ट चाहती है और जबकि डीएम थ्री डी में अवेकन नहीं होते, इसलिए वो किसी भी रीति से उनको सपोर्ट नहीं करते। थर्टीन पॉइंट है, वैल्यू नहीं करते। एक अनअवेकन डीएम कभी भी अपनी डीएफ की वैल्यू नहीं करते, उनकी बातों का मान नहीं रखते, चाहे डीएफ उन्हें कितना भी आध्यात्मिक बातें बता रही है, डिवाइन के विषय में बातें बता रही है या इस सोल कनेक्शन के बारे में बता रही है, वो कभी भी उस पर विश्वास नहीं करते, वो उसका सम्मान नहीं करते। वो कभी भी ये नहीं जतलाते कि डीएफ का उनके जीवन में एक विशेष स्थान है। हालांकि उनके भीतर ये बातें हैं, लेकिन वो कभी भी इसे प्रकट नहीं करते। तो इसी वजह से कि एक अनअवेकन डीएम कभी भी अपनी डीएफ की वैल्यू नहीं करते, क्योंकि वो जागृत नहीं है। तो इस प्रकार फाइव डी में वो हमेशा जागृत होते हैं और हमेशा अपने डीएफ को सपोर्ट करते हैं, लेकिन थ्री डी में वो अवेकन नहीं होते। तो प्रियो, ये वो सारे साइन एंड सिम्टम्स हैं जो बताते हैं कि एक अनअवेकन डीएम कैसे होते हैं। वो डीएम जो थ्री डी में जागृत नहीं है, लेकिन जब डीएफ खुद पर काम करती है, खुद को हील करती है, बैलेंस करती है, कंप्लीट करती है और डिवाइन से सोल मर्जिंग करती है, तो इसका इफेक्ट उनके डीएम पर पड़ता है और वो भी अवेकनिंग में आते हैं। तो इस प्रकार उनकी थ्री की मानसिकता बदलती है और वो फाइव डी की दिखाई देने लगती है, यानी कि वो ये जान जाते हैं कि उनके डीएफ के साथ उनका एक सोल कनेक्शन है, इस प्रकार की एक सोल जर्नी है और निश्चित ही वो जब भी आते हैं अपनी तमाम बातों को स्वीकार करते हैं और डीएफ के साथ अपने इस कनेक्शन पर विश्वास करते हैं। तो प्रियो, होप सो ये सारी बातें आपको हेल्प करें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।